हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल महत पार साला पर मैं अमन स्रमा आज का किलास संख्याओं के बरगी करण के थियोरी से संबंदित होगा इससे पिछले किलास आपने देख लिए होगे जो एकाई अंक इस्तानियमान और जातियमान से संबंदित थे तो चलिए दोस्तों आज का किलास हम लोग अब सिरू करते हैं संख्याओं के बरगी करण से इसमें ये ध्यान रखना ये पूरी तरह से थियोरीकल होगा इसके बाद का जो दूसरा इसका पार्ट होगा उसमें संख्याओं के बरगी करण से समंदित जितना भी कोश्चन पूछा गया होगा या पूछा होगा उस सभी कोश्चन में आपको सॉल्ब करा होगा ठीक है तो चलिए दोस्तों आज का लेते हैं पहला कोश्चन प्राकृतिक संख्याओं क्या होती है नेचरल नंबर क्या होती है तो बे संख्याओं जिन से हम बस्तों को गिन सकते हूँ प्राकृतिक नंबर कहलाती है इसको लिख लो दियान से समझो देखिए बे संख्या हैं जो एक से सुरू होकर एक दो और कहां तक जाती है आनंद तक जाती है प्राकृतिक नंबर कहलाती है ठीक है अब एक्जाम में कोशन पूचा जाता है क्या पूचा जाता है ऐसी कौन सी प्राकृतिक संख्या है जिसे सवी संख्याओं का योगात्मक और गुला गुलात्मक तस्मक की यह क्या होता है ogni aci संख्या जिससे किसी भी संख्या में गुणा करÓ दें तो उसके मानपर कोई भी पिरवाव ना पर इस geç गुलात्मक तस्मक कहलाती है तो आप देखके यहां से मुझी बताओ यहां गुलात्मक तस्मक किसे कहोगे एक के लिए कहोगे तो यहां एक क्या हो जाएगा गुलात्मक तस्मक हो जाएगा ध्यान आपको रखना है गुलात्मक का मतलब क्या होता है ऐसी संख्या जिससे किसी कि भी संख्या में गुनां करें और उसके मानुपर कोई प्रभाब ना पड़े। उसे गुणातमक तश्मक कहते हैं। मुझे लाएगा देखी कैसे जीरो से लिखना शुरू गळूर ये जीरो, एक, दो, तीन, और ये کہान तक जाएगा अनन्त तक जाएगा ये क्या हो गया, आपका पूर्ण संख्याओं का समू हो गया, पूर्ण संख्याओं हो गई मैंने क्या बताया पीछे युगात्मक तस्मक किसे कहते हैं जिसको किसी भी संख्या में जोड़ दिया जाए तो उसके मान पर कोई भी प्रभाव ना पड़े उसे युगात्मक तस्मक कहेंगे तो यहां पर जो जीरो होगा ये युगात्मक तस्मक होगा यह बात आपकी बिलूग किलियर हो गई जीरो को युगात्मक तस्मक कहा जाता है इसको किसी भी संख्या में जोड़िए उसके मान पर कोई प्रभाब नहीं पड़ेगा एक को क्या कहते हैं गुलात्मक तस्मक किसी भी संख्या में गुला कर दीजिए उसके मान पर कोई प्रभाब नहीं पड़ेगा तो पूर्ण संख्या के लिए रो गई ठीक आगे देखिए आगे आता है पूर्ण पूलांग संख्या है पूलांग संख्या है दो प्रिकार की होती है एक धनात्मक और एक रिनात्मक द्यान से समझो बात हमारी ठीक है देखिए अगर मैं इस पर लिखना शुरू करूँ तो यहां से गौर से समझना है माल लीजिए संख्या अनंत से आ रही है माइनस तीन माइनस दो माइनस एक ठीक है अब क्या आएगा दोस्त अब आएगा आपके पास जीरो अब क्या होगा पिलस एक पिलस दो और इस प्रिकार से कहां तक जाएगा अनंत तक जब प्राकृतिक संख्याओं को पिलस या माइनस से दर्साया जाता है तो वे संख्याएं पुलांक संख्याएं कहलाती है ठीक है तो अगर एक्जाम में आ जाए धनात्मक पुलांक संख्या किसी कहते है तो द्यान रखना सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है धनात्मक पूलांग संख्याएं होती है धनात्मक पूलांग संख्या कौन सी होती है तो याद रखना है सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होगी धनात्मक पूलांग होगी अब कोश्चन एक्जाम में ये बनेगा जीरो क्या है जीरो धनात्मक पूलांग है या रिलात्मक पूलांग है लेकिन ये धनात्मक है या रिलात्मक तो द्यान रखना दोस्तों जीरो ना तो धनात्मक पूलांग है और ना ही रिलात्मक पूलांक है, इसको सिर्फ पूलांक माना गया है, लेकि धनात्मक और रिनात्मक में नहीं रखा गया है, तो यह भी यहाँ पर नोट करके लिख लीजिए अपने पास, देखिए, लिख लो सुन्य, सुन्य, धनात्मक धनात्मक वा रिनात्मक पूलांक पूलांक नहीं है, इसे सिर्फ पूलांक माना गया है, इसे सिर्फ पूलांक माना गया है, बात के लिए रो गई, तो ध्यान से समझिए फिर से एक बार, पुलांग संख्याएं क्या होती है बैसी संख्याएं बैसी प्राकृतिक संख्याएं जिनको धनात्मक या रिनात्मक से दर्सा दिया जाए वो सभी संख्याएं पुलांग होंगी तो दनातमक पूलांग किसे कहते हैं तो सभी प्राकृतिक संख्या दनातमक पूलांग है जीरो क्या है तो जीरो के लिए ये ना तो दनातमक पूलांग है और ना ही रिनातमक पूलांग है तो अब एक्जाम में यदि पूछेगा तो किस प्रिकार से पूछेगा तो याद रखना है जीरो के लिए उदासीन पूलांग कहते हैं क्या कहते हैं उदासीन पूलांग तो जीरो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा उदासीन पूलांग ना तो धनातमक पूलांग है और ना ही रिलातमक पूलांग है तो जीरो क्या यह एक उदासीन पूलांख है, बात के लिए रोगई, चलो, अब आगे बढ़ते, नेस्ट देखिए भई, नेस्ट आता है आपका परमय संख्या है, बहुत ही जी है, बैसी संख्या है, जिनको एक भिन्द के रूप में लिख सकते हों, बो सभी संख्या हैं परमय संख्या हों भिन्द के रूप में, भिन्द के रूप में लिखी जा सकें, लिखी जा सकें, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों, यानि भिन्द के रूप में लिखी जा सकें, ऐसे मांगे लिजिए पी वटा क्यू के रूप में लिख सकते हों, लेकिन क्यू कवी भी क्या ना हो, जीरो ना ह यदि Q0 हो जाएगा तो ये पूरा मान अनंत बन जाएगा तो कवी भी हर को 0 ना होना चाहिए इध्या रखना हर कवी भी 0 ना हो इस बात को आप अवस्याद रखना है अब देखिए इसका एक्जामपिल ले लेते हम लोग तो एक्जामपिल के रूप में यदि हम बात करें तो 4 बटे 5 क्या है एक परमे संख्या है ठीक है अगर मैं only 3 लिखे दूँ तो ये भी एक परमे संख्या है क्योंकि अगर 3 के बटे में एक लगा दोगे वो पी बटा Q बन जाएगी ना तो इसलिए only अगर हम 3 लिख रहे हैं तो ये भी क्या है एक परमे संख्या है और यदि मैं रूड पांच लिखे देता हूँ तो अब ये परमे संख्या नहीं होगी क्योंकि इसको भेन के रूप में नहीं लिख सकते हैं आगे बढ़िये अगर मैं लिख दूँ रूड पच्चिस तो अब ये परमे संख्या है रूड पच्चिस का मान प्लस माइनस 5 होगा प्लस माइनस से फरक नहीं पड़ेगा एक बद ध्यान रखना है रूड पच्चिस का मान जो बैलू होगी वो क्या होगी पांच होगी तो इसलिए पांच को हम लोग भिन्न के रूप में लिख सकते हैं तो रूड पच्चिस क्या है एक आपकी परमे संख्या है तो यहां से दो कोश्चिसन किलियर हो गए क्या क्या हो गए सभी सभी प्राकिर्त या प्राकिर्तिक संख्या सभी प्राकिर्तिक संख्या दोस्त क्या होती है परमे होती है यह बात आपकी किलियर हो गई या तक अरे एक लिखो दो लिखो तीन लिखो चार लिखो सब के बटे में एक चिपका सकते हो तो सभी प्राकिर्तिक संख्या क्या होंगी पर्मे होंगी आगे समझे एक पॉइंट यहां से और किलियर हो गया सभी सभी पूलांक सभी पूलांक संख्या सभी पूलांक संख्या भी क्या हो जाएगी पर्मे हो जाएगी यह बात आप यहां से किलियर रूप से समझ लीजिए सभी पूलांक संख्या भी पर्मे हो अब आपका कहना होगा भाया क्या जीरो भी एक पुलांक है तो यस देखिए अगर जीरो के बटे में एक लिखते हो तो इसका मान जीरो होगा देखिए हर का जीरो हर को जीरो नहीं होना है तो यहां पर कितना एक है मान तो जीरो आ गया यानि जीरो को भी हम बहने के रूप मे परदसित कर सकते हैं तो चाहों तो आप इसको अलक से लिख लो सुने क्या है तो सुने एक परमे संख्या है सुने एक परमे संख्या है यहां तक आपकी बात के लिए रो गई है तो परमे संक्याएं क्या होती है? बे संक्याएं जिनको भिन के रूप में लिखा जा सकता हो लेकिन क्यू का जीरो ना होना चाहिए? अब सभी प्राकृतिक संक्याएं परमे हैं, सभी पूलांग भी परमे हैं, सभी पूल भी परमे हैं, ठीक है? जीरो भी क्या है? परमे संक् संख्याएं बे सभी संख्याएं पर्मय होंगी जिनका जिनका दसमलब पिरसार सांत जिनका दसमलब पिरसार सांत या समान आवर्ती का हो मैं जानता हूँ ये लाइन अभी आपको समझ में नहीं आई होगी समझे द्यान से बे सभी संख्याएं पर्मय होंगी जिनका दसमलब पिरसार क्या हो या तो सांत हो या फिर क्या हो अच्छे ये समान आवर्ती का हो तो सबसे परे सांत का एकजामपि लीजिए जैसे एकजामपि मैं लिगा दसमलब तीन पांच दो एक अब देखो द्यान से अगर इसको बोलते क्या दसमलब पिरसार सांत है अगर मैं यहां से दसमलब को हटा दूँ तो नीचे एक लिख के चार जीरो को बढ़ा दूँगा इसका मतलब ये संख्या भिन के रूप में लिख गई और जब भिन के रूप में लिख गई तो इसलिए ये संख्या क्या हो गई? परमे संख्या हो गई तो सांत दसमलब द्यान रखना क्या होता है परमे नमबर होता है दूसरा एक्जामपिल है यह समान आवर्ती का हो जिए दसमलब पांच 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 और इस प्रिकार सी अनंतक गया है तो जब हम बार वाले कोशन पढ़ते हैं तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पांच की उपर बार ठीक है यह बार का मतलब होता है पांच बटे नो अभी आप सिर्फ समझ लो इतना सा आगे पूरा चैप्टर आपको मैं पढ़ाऊंगा ठीक है तो यह जब समान आवर्ती होगी त कैसा हो समान आवर्ती का हो परमे संख्याओं कहलाएंगी थोड़ा आगे कुछ परमे संख्याओं के बारे में और समझीए एक्जाम में कोशन पूछेगा दो परमे दो परमे दो सॉरी एक्जाम में कोशन आपसे पूछा जाएगा दो परमे संख्याओं दो परमे संख्याओं के बीच अब यह बास समझ लेना ध्यान से दो परमे संख्याओं के बीच अनंत परमे संख्या होती है इसको अच्छे से आपको याद रखना है दो पर मैं संख्याओं के मद अनंत पर मैं संख्याएं होती है अगला कोश्जन पूछा जाएगा दो पर में संख्याओं का गुलन फल गुलन फल दो पर में संख्याओं का गुलन फल गुलन फल वा योग फल कैसा होगा दो पर में संख्याओं का गुलन फल बायोग फल कैसा होगा तो आपको जवाब क्या देना है समझिए माली जी दो परमे संख्या दो बटा तीन है और एक संख्या कितनी है चार बटे पांच है इनका ये गुड़नफल क्या हो जाएगा तो लोड के बापिस से एक परमे संख्या बन जाएगी आगे समझो माली जी एक संख्या तीन और एक पांच है पांच तीन कितना हो गया पंद्र है तो यह क्या हो जाए गुड़न फल एक परमे संख्या हो जाएगी अगर आप इनको जोड़के भी लिखते हो दो बटे पांच और तीन बटे दो इनको एड़ करोगे तब या तो भिन बनेगी या पर एक प्राकृतिक संख्या बनेगी तो दो परमे संख्याओं का गुड़न फल बायोक फल हमेशा क्या होता है हमेशा एक परमे संख्या होता है इनको अच्छे से आप नोट करके लिख लेना यहां तक बात क्लिर हो गई, तो मुझे उम्मीद है कि परमय संख्या आपको समझ में आ गई होगी, आगे बढ़ते नेस्ट देखिए, नेस्ट है अपने पास आप परमय संख्या हैं, ठीक है, नेस्ट, आप परमय संख्या हैं, यह परमय का उल्टा हो जाएंगी, परमय संख इने भिन के रूप में नहीं लिखा जा सकता लिखा जा सकता ये इनकी पहली definition हो गई ठीक है दूसरी definition इसकी क्या कहती है दूसरी definition इसकी क्या कहती है उसके बारे में थोड़ा सा आप यहां समझ लीजिए देखिए बे संख्याएं जिनका दसमलब पिरसार असांत वा आसमान आसमान आवर्ती का हो यहां तक बात क्लिए हो गई दौनों को अच्छे से आपको समझना है पॉइंट को पहला जिनकों बेहन के रूप में नहीं लिख सकते हैं पहले का मैं example दोंगा सबसे पहले यह पहली definition है और यह आपकी दूसरी है तो पहले का example लिखिए रूड में पांच रूड में तेरा इनको हम अब बहन के रूप में नहीं लिख सकते हैं इसलिए यह सभी संख्याएं क्या हैं अपरमें संख्याएं दूसरे का एक जाबिर समझे दूसरा है बे संख्याएं जिनका दसमलब प्रसा असान तो और वह असमान आवर्ती का हो जैसे दसमलब तीन पांच दो एक चार और चलते जा रहा है कहां तक अनन तक क्या इसको आप बहने के रूप में लिख सकते हो तो नहीं लिख पाओगे बहने के रूप में जब ही ल तो यहां भी समान आवर्ती नहीं है तो यह क्या हो गया असांत दसमलब हो गया असमान आवर्ती हो गई इन सभी संख्याओं को आप परमे संख्याएं कहते हैं बात के लिए रोगी यहां तक ठीक है आगबड़ी नेस्ट समझी वहीं ठीक देखो कहेगा एक परमे एक परमे संख्या वा एक आपरमे संख्या आपरमे संख्या का यूग का यूग एक परमे संख्या और एक आपरमे संख्या का यूग द्यान रखना हमेशा और हमेशा आपरमे संख्या होगा क्या होगा आपरमे संख्या ये हमेशा आपरमे संख्या रहेगा ठीक है एक परमे संख्या और एक आपरमे संख्या का योग हमेशा एक आपरमे संख्या रहेगा संख्या आपरमे संख्या का गुलन फल का गुलन फल तो ये भी आप द्यान से याद रखे ना और समझना बात के लिए ये भी क्या होगा एक आपरमे संख्या होगा ये सीधे सीधे कोश्चन आपके एकजाम में पूछे जाते हैं क्या होगा आपरमे संख्या चाहों तो आप स तो क्या व मघने बापेस से लिखेंगे, तो ये क्या हो जाता है, रूड जहां 5 लग गया, जहां पर rural में चीज अगी, जो बाहर नहीं निकल सकती है, वह क्या हो जाएगी, अपर में संख्या हो जाएगी, अज गुला करोंगे तो भी आपका रूड इए ऊपर रहेगा, इसल अगला अगली संख्या बास्तिवी संख्या वहती जी पहले definition समझंहूं से एला definition लिखता हूँ उसके पाट सम्झांओ ठीक है क्या होती है बेसंख्याएं बेसंख्याएं जिनका जिनका बर्ग राणे पर, जिनका बर्ग करने पर दधनात्मक संख्या पिराप्त हो क्या कहलाएगी बास्त्विंग नंबर मुझे पता है कम समझ में आई ये बात अब सुनो द्यान समझा देता हूँ अच्छे देखो एक्जाम्पिल जान लीजिए मैंने कहा माइनस तीन एक कैसी संख्या है अब मैंने कहा यदि किसी संख्या का बर्ग करते हैं और बर्ग करने पर वो संख्या धनात्मक प्राप्त होती है तो वो नंबर क्या है बास्त्विक नंबर है तो माइनस तीन बास्त्विक नंबर है लेकिन रूड में माइनस पांच बास्त्विक नहीं है यदि आप इसका बर्ग करोगे तो आप बर्ग करने पर क्या पाओगे भई ये मिलेगा माइनस का पांच तो क्या ये धनात्मक है नहीं है तो दिहान रखे न आप बास्त्विक संख्याएं क्या होती है बे संख्याएं जिनका बर्ग करने पर धनात्मक नंबर मिले अच्छे से थेयोरी को समझ लो अगला पाट जो आएगा उसमें कोश्चन भी सॉल्व कराऊँगा और चीजें अच्छे से क्लियर होंगी जैसे एक नंबर मैं अब और लिखता हूँ मैंने लिखा माइनस रूड दो एक कैसी संख्या है तो अब पैचानू मैंने का बर्ग करने पर धनात्मक नंबर मिल जाए तो यदि मैं इसका अब एक बर्ग कर दूँ यहां से तो हमें क्या मिलेगा माइनस का पिलस हो जाएगा और यह दो का मिलेगा पिलस का दो तो यह क्या हो गया अपना यहां से धनात्मक नंबर मिला तो बास्तविक नंबर हो गया तो बे सवी संख्याएं जिनका बर्ग करने पर एक धनात्मक नंबर मिले वास्तविक संख्याएं होती है आप सुनो आगे, यहां से तुम क्या समझे, तो सवी प्राकृतिक संख्याय वास्तविक नंबर होते हैं, क्योंकि सभी प्राकृतिक संख्याय क्या होती हैं?, धनात्मक होती हैं, तो यह ध्यान सुन लेना, सवी प्राकृतिक संख्या सवी प्राकृतिक संख्या सवी प्राकृतिक संख्या सवी प्राकृतिक संख्या वास्त्विक वास्त्विक संख्या है यदि पूछले सवी धन पूलान संख्या कैसी है वास्त्विक है सवी रिल पूलान संख्या कैसी है वास्त्विक है यह बात clear है, जैसे माइनस तीन है, यदि आप माइनस तीन का बर्ग करोगे, तो भी आपको क्या मिलेगा, पिलस का नो मिल जाएगा, तो सभी धनात्मक पूलांक बास्तविक, सभी धनात्मक पूलांक बास्तविक, यह बात यहां तक clear रहना आपकी, ठीक है, अब आगे आपकी अवास्तविक संख्या या काल्पनिक नंबर, तो पहले definition लिख लेता हूँ, उसके बास समझा दूँगा, देखिए, बे सभी संख्याएं, बे, बे, बे सभी संख्याएं, बे सभी संख्या, जिनको, जिनको, बर्ग, जिनको बर्ग, करने पर, एक, रिणात्मक, एक रिणात्मक, संख्या, पिराप्त हो, बो सभी संख्याएं क्या होंगी, अवास्त्रिक संख्याएं होंगी, अब कैसे तुम्हें ये समझना है, एक एक जाम्पिल से समझो, मैंने लिखा, रूड में माइनस का पांच, आप देखो, यदि आप इसका बर्ग करते हो, तो आपको क्या मिलेगा, तो आपको मिलेगा माइनस का पांच, ये क्या है, एक रिणात्मक है, और रिणात्मक संख्या, यदि प्राप्त होगी, तो वो संख्याएं कैसी होगी, कालपनिक नमबर होगा अब आस्तिविक संख्या होगी यह बात क्लियर है आगे समझे दिहान से यहां पर एक बात और जैसे मैं लिखा रूड में माइनस साथ यदि आप इसका बर्ग करोगे तो यहां से कितना मिलेगा भई तो माइनस का साथ मिलेगा यह क्या है एक रिणातमक नमबर है तो यह क्या हो गई आवास्तिविक संख्या हो गई यह बात क्लियर है ठीक आगे समझो थोड़ी सी बात एक और समझो है एक जाम में जाहां से कुशन बनते हैं मैं कल कुशन आपको कराँ है उस बात को सुनिए द्यान से, देखो, यदि कालपनिक नमबर की पावर एक सम नमबर है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, यदि कालपनिक नमबर की पावर एक बिसम नमबर है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, एक कैसी संक्या प्राप्त होगी, इन दौनों ही कॉंसेप्ट को बड़े ही प्यार से तुम्हें समझना है ठीक है देखो छोटा सा एक्जामपिल कालपनिक नमबर यानि हम लेते हैं पांच कि पावर यदि सम नमबर है तो इसक्वायर ठीक है तो एक कैसी संक्या में प्राप्त होगी तो यदि मैं इसका इसक्वायर कर दूँ तो कितना अभी ये कालपनिक और वास्तविक अभी ये पहचान नहीं है कालपनिक और वास्तविक की पहचान कव होती है जब उसका इसक्वायर करके हम चेक करते हैं यदि मैं इसका इसक्वायर कर दूँ तो कितना मिलेगा पिलस का 25 तो ये बात तुम समझ गए होगे यदि कालपनिक नंबर की पावर एक सम नंबर है तो संख्या कैसी मिलेगी हमेशा वास्तविक संख्या मिलेगी मुझे पता है अभी कम समझ में आया होगा दुबारा रिपीट करता हूँ देखी समझो जैसे मैंने लिखा रूड पांच की तो क्या आप इसका पावर एक हजार चौबिस कर पाओगे नहीं कर पाओगे तो आपको क्या करना है डारेक्टी इन बातों को याद रख लेना है यदि काल्पनिक नंबर की पावर सम नंबर है तो क्या मिलेगा बास्तविक यदि काल्पनिक नंबर की पावर बिसम नंबर है तो क्या मिलेगा आपको हमेशा कालपनिक नंबर मिलेगा एकजाम पर छोटे से सवाल से समझिए रूड में माइनस दो की पावर कितना दे देते हैं बिसम नंबर ले लो कोई सावी हम मा लेते हैं तीन हमने ले लिया यहां से बिसम नंबर है इसकी पावर जब आप तीन करोगे तो क्या होगा दो रूड माइनस का दो होगा होगा या नहीं ठीक है अब यह बास्तविक और कालपनिक की यह पहचान नहीं है बास्तविक और कालपनिक बर्ग करके पहचान जाता यदि बर्ग करने पर धनात्मक है तो वो बास्तविक, बर्ग करने पर रिलात्मक है तो वो कालपनिक, यदि मैं अब इसका स्क्वाइर करूँगा, तो दो का स्क्वाइर चार और इसका होगा माइनस दो, यहां से कितना मिला माइनस का आठ, देखो यह क्या है, यह एक रिलात पर है और होगा कभ़। जब क संख्या को समझ उला कंगर एक जां में बहुती सुंदर सुНदर कोश्षिशन इसके हूपर बनते हैं उसकी चर्चां कल के किलास में करेंगे लास्ट ऑगे और सम्झेलिजिए समिस्ट्र संक्या होती है हैं कॉंप्लेक्स नमबर क्या होते हैं बहुत ही जी यह देखें यह होता है वास्तविक संख्या वास्तविक पिलस माइनस कालपनिक यानि वास्तविक नमबर और कालपनिक नमबर से मिलाकर जो संख्या बनती है उन्हें समिस्र संख्या कहते हैं इनके एक्जाम्पिल लेख लेजिए वास्तविक संक्या कौन सी है तीन है और पिलस का कालपनिक नमबर कौन सा है रूड में माइनस का पांच ये कालपनिक नमबर हो जाएगा एक और एक्जाम्पिल लेजिए जैसे मां लेजिए पांच है ये माइनस कालपनिक नमबर लेजिए गए ये आपके समिस्त्र संख्याओं के हो गए उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का किलास आपको पसंद आएगा यदि किलास पसंद आता है न तो वीडियो को में तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद